नमस्कार मित्रों, Edusat लाइव लेक्चर्स में आपका स्वागत है। मित्रों, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने Basics of Sanskrit Journalism पर एक श्रृंखला चलाई हुई है और आज उसी श्रृंखला का पांचवी कड़ी लेकर हम आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। और आज की इस परिचर्चा में हर चर्चा हम चर्चा करेंगे Sanskrit पत्रकारिता के संपादन के सिद्धांतों के बारे में। इस चर्चा में भाग लेने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Pankaj Kumar Mishra. Doctor Mishra associate professor हैं डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट ऑफ Sanskrit में Saint Stephen's College, University of Delhi में। आइए डॉक्टर मिश्रा का स्वागत करते हैं और उनसे जानते हैं कि आज वो Sanskrit पत्रकारिता के संपादन के किन सिद्धांतों के बारे में हमें बताएंगे। सर, आपका स्वागत है।
Thank you. सुप्रभातम मित्रों, जैसी कि सूचना अभी आपको दी गई कि हम Sanskrit पत्रकारिता के अंतर्गत आज संपादन के सिद्धांत को जानने की कोशिश करेंगे। उससे पूर्व हम जान लेते हैं कि कोई भी आलेख, कोई भी लेख या आर्टिकल, इसके निर्माण की एक प्रक्रिया होती है। इसमें पहले विषय का चयन किया जाता है, पुनः उस विषय के विषय में चिंतन किया जाता है, चिंतन के बाद फिर उसका लेखन किया जाता है। लेखन के अनंतर उसकी छपाई होती है। छपाई में यदि कोई गलतियां रहती हैं तो उनका संशोधन किया जाता है और संशोधन के अनंतर उसे पत्र में या पत्रिका में उनका स्थापन किया जाता है। ये सारी की सारी एक प्रक्रिया के अंतर्गत चलती है और अगर इन प्रक्रियाओं का हम अनुपालन नहीं करते तो ना तो लेख अच्छा बन पाता है, ना ही पत्र या पत्रिका जो पत्रिका है उसके प्रति लोगों का आकर्षण जग पाता है। इसीलिए आज के इस श्रृंखला में हमारे लिए यह जानना आवश्यक है कि किस रूप से हम उसे आगे बढ़ाएं और इसी को हम संपादन के सिद्धांत के अंतर्गत रखते हैं। किसी भी शोध ग्रंथ हो या शोध कार्य हो, उनके लिए भी एक मेथोडोलॉजी होती है। ठीक उसी प्रकार हम इस संपादन के लिए भी एक मेथोडोलॉजी बनाते हैं। लेकिन इसके साथ एक और चीज हम जान लें कि ये जो संपादन है ये एक ऐसी सेवा है जो पूरी तरह से संपादक के ऊपर निर्भर करती है।
और संपादक इस संपादन के लिए स्वतंत्र होते हैं। वे अपनी देश, अपने काल, अपने समय, अपने विचार आदि को अपने ढंग से आरोपित करते हैं, अपने ढंग से उसे बना करके पाठकों के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। इसलिए संपादक समाचारों के संकलन, विचारों के प्रतिपादन तथा विज्ञापन के प्रकाशन में पूर्ण रूपेण सावधान होते हैं। और इन समग्रता के मध्य में संपादक की विनम्रता और संपादक की दृढ़ता जो है, यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हम इस रूप में अब देखते हैं कि संपादन के विविध पक्ष क्या-क्या बनते हैं। जैसा कि आपके सामने अभी स्लाइड्स पे दिख रहा है, ये संपादन के विभिन्न पक्ष हैं और इसी पक्ष के ऊपर, इन्हीं सारे बिंदुओं के ऊपर हम आज की अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। जो संपादन के विविध पक्ष हमारे सामने हैं, उसमें एक है शीर्षकीकरण, यानी किस तरह से हम टाइटल बनाएं अपने आलेख का। फिर दूसरा है पृष्ठ विन्यास। पृष्ठ विन्यास यानी जितने भी पेजेस होते हैं पत्र या पत्रिका के, उनमें किस पृष्ठ पर क्या सामग्री रखी जाए। फिर है आमुख निर्णय, यानी हेडलाइंस हम कैसे बनाएं। फिर है खबरों की प्रस्तुति प्रक्रिया। बहुत सारी जब खबरें या बहुत सारे विषय हमारे पास एकत्रित होते हैं तो उनको किस जगह किस रूप में हम रखें। और अंत में है प्रतिलिपि संशोधन, जिसे कि हम प्रूफ रीडिंग कहते हैं। तो इन सारे विषयों विषयों को, इन सारे बिंदुओं को हम यहाँ जानेंगे और इनको जानने के बाद निसंदेह हम संपादन के संसार में प्रवेश करने में सक्षम हो पाएंगे, या यूं कहें कि एक सुंदर संपादक हम बन पाते हैं। इसके साथ हमारे लिए यह बताना भी आवश्यक है कि यह कोई मानक सिद्धांत नहीं है, बल्कि वर्षों से जो चली आ रही संपादन की प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के अंतर्गत विभिन्न पत्र पत्रिकारों पत्रिकाओं में पत्रकार लोग जो प्रक्रिया अपनाती है, उन्हीं का सार रूप है जो संपादन के सिद्धांत को लेकर के हम आपके सामने यहाँ प्रस्तुत हुए हैं। हम सबसे पहले देख लेते हैं शीर्षकीकरण। शीर्षक शीर्षकीकरण क्या है, इसे समझें पहले। वार्ता पत्र को प्रभावी बनाने में शीर्षक की बड़ी भूमिका होती है, लेकिन वहां शीर्षक बनाना बहुत ही कठिन कार्य होता है। बल्कि पत्रकारिता जगत में तो एक कहावत प्रचलित है, शीर्षक निर्धारणम शिरः शूलम, अर्थात शीर्षकों का निर्धारण करना मानो माथे में एक प्रकार का दर्द उत्पन्न करना है, या आम भाषा में कहें तो यह माथा पच्ची का विषय होता है कि हम किस प्रकार शीर्षक रखें, किस प्रकार शीर्षक का निर्धारण करें।
शीर्षक से एक ओर पत्र आकर्षक एवं सुरुचिपूर्ण दिखता है तो दूसरी ओर विषय का निदर्शन अथवा पूर्ण ज्ञान उसी से होता है। इसी से विषय का महत्व भी ज्ञात होता है। आधुनिक जगत में जब हमारे पास समय नहीं होता तो हम शीर्षक मात्र देख करके ही उस शीर्षक के अंतर्गत आने वाली सूचनाओं का अनुमान लगा लेते हैं। इसलिए शीर्षक की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है और इसकी उपेक्षा नहीं होती। हर पत्र, हर पत्रिका अपने अनुशासन, अपने विचार और अपनी भावना के अंतर्गत उन शीर्षकों का निर्माण करते हैं। जैसा हमने बताया कि शीर्षक की जो शीर्षक है उसके पठन मात्र से हमें ज्ञात हो जाता है कि उसमें विषय क्या होगा। तो सर्वप्रथम हम शीर्षक में जो निहित भाव है उसको देखने की कोशिश करते हैं। वस्तुतः शीर्षक में जो एक भाव छिपा होता है वह है उत्कंठा का। हम इसी को जिज्ञासा भी कह लेते हैं। आजकल पत्रकारिता में जो विविधता, जो प्रतिस्पर्धापूर्ण या जो नूतनता दिखाई पड़ती है, उसमें संपादकों की भूमिका अत्यंत चुनौतीपूर्ण हो जाती है। जैसे लोग दुकानों में आकर्षक पैकेजिंग देख करके उस वस्तु के प्रति आकर्षित होता है, उसी प्रकार पत्र पत्रिकाओं में शीर्षकों को देख करके पाठक जो हैं वो आकर्षित होते हैं। सामान्यतः शीर्षक का महत्व न केवल प्रिंट मीडिया में अपितु इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी देखा जाता है। हम आप सभी देखते हैं आए दिन जब हम समाचार देख रहे होते हैं दूरदर्शन पर तो नीचे ब्रेकिंग न्यूज बन करके आता है या एक प्रमुख खबरें बना करके प्रस्तुत किया जाता है। उन खबरों को देखने के बाद या यूँ कहें पढ़ने के बाद या सुनने के बाद हमारी इच्छा जगती है कि अमुक खबर को हमें सुनना है क्योंकि उसमें क्या बातें कही जा रही है। तो जैसा हमने कहा कि ये शीर्षक हमें उत्कंठा उत्पन्न करती है, हमारे में जिज्ञासा उत्पन्न करती है और उन विषयों, उन सामग्रियों, उन सूचनाओं के प्रति आकर्षित होकर के हम या तो अखबार को या पत्रिका को पलटते हैं और पढ़ते हैं या दूरदर्शन या अन्य विधाओं के प्रति आकर्षित होते हैं। इसी प्रकार अब ये जो शीर्षक हैं, हम इन शीर्षकों को प्रस्तुत कैसे करें, इन शीर्षकों को रखा कैसे जाए, इसलिए शीर्षकों के प्रकार के ऊपर भी चिंतन होते हैं। जैसा मैंने पुनः कहा, पुनः बार बार कहा था, इसे पूर्व भी कहा था कि यह कोई मानक सिद्धांत नहीं है, यह एक सर्वेक्षण का विषय है कि जब हम प्रतिदिन पत्र पत्रिकारिता में जाते हैं तो उसमें क्या-क्या, किस-किस प्रकार के शीर्षक प्राप्त करते हैं। तो जैसा कि सामने, हमारे सामने स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं कि शीर्षकों के चार प्रकार हैं। पहला है भाषा प्रधान, दूसरा है विषय प्रधान, इसी को हम भाव प्रधान भी कहते हैं। तीसरा है आकृति प्रधान और चौथा है सज्जा प्रधान। अब इन्हीं चारों शीर्षकों का, जैसा कि नाम से ही यह स्पष्ट है कि अगर इन नामों के प्रति हम चिंतन करें तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में हमारे सामने वो बातें स्पष्ट हो जाती है कि जब भाषा प्रधान शीर्षक की हम बात करते हैं तो उसका क्या अर्थ होता है। भाषा प्रधान सामान्य रूप से आलंकारिक होता है, लाक्षणिक होता है, या यूं कहें कि यह व्यंग्य प्रधान होता है। ऐसे शीर्षकों में कुतूहल जो है वह प्रधान लक्ष्य होता है। हम एक उदाहरण के माध्यम से समझें। सिंहदूर, सिंहदुर्ग एक जगह का नाम है, आप लोग जानते होंगे, ये पुणे के पास है। कहते हैं सिंहदुर्ग नामक स्थल में हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री का विजिट हुआ था, उन्होंने वहां की यात्रा की थी और उन्होंने एक भाषण दिया था, बड़ा ही ओजपूर्ण भाषण दिया था। तो उस आधार पर एक शीर्षक निकला था, एक अखबार में, एक पत्रिका में यह शीर्षक निकला था Sanskrit में, वह था सिंह दुर्गे सिंह गर्जनम। आप देखेंगे सिंह दुर्गे सिंह गर्जनम, ध्यान रखेंगे सिंह दुर्ग तो स्थल का नाम हो गया और हमारे जो उस समय के प्रधानमंत्री थे उनका जो टाइटल है, जो उनका नाम है, उसमें सिंह जुड़ता है। तो सिंह दुर्गे सिंह गर्जनम, इस शीर्षक मात्र के पढ़ने से ही हमें यह बोध हो जाता है कि बड़ा ही ओजस्वी भाषण दिया होगा और बड़े ही मतलब कह सकते हैं वीर रस से ओतप्रोत यह भाषण हुआ होगा। तो ये उस शीर्षक का कमाल था जिसके माध्यम से हम उस समग्र रूप को एक ही क्षण में समझ जाते हैं। इसी तरह अगर खेल से संबद्ध शीर्षकों की चर्चा करें तो एक बार हमारे खिलाड़ी, क्रिकेट के खिलाड़ी विराट कोहली ने सेंचुरी लगाई, शतक लगाया। तो दूसरे दिन अखबार में यह शीर्षक था विराटस्य विराट दर्शनम। आप लोग सभी जानते होंगे ये जो विराट शब्द है ये धार्मिक कहानी से, कथा से जुड़ा हुआ ये विराट शब्द है, जहां पर कि विष्णु ने विराट रूप का प्रदर्शन किया था और विराट रूप अपने आप में बड़ा ही विशाल रूप होता है। तो विराटस्य जो कि एक खिलाड़ी का नाम है और वहीं पे आ गया विराट प्रदर्शन। तो ये जो पहली जो बातें हमने कही, भाषा प्रधान शीर्षक के अंतर्गत संपादक जो होते हैं वो इन भाषाओं से खेलते हैं और पाठकों के मन में प्रवेश करने का प्रयास करते हैं। तो ये भाषा प्रधान शीर्षक भी एक महत्वपूर्ण प्रकार है। दूसरा प्रकार है विषय प्रधान, या जिसे हमने कहा भाव प्रधान।
विषय प्रधान क्या होता है कि जो केवल सूचना मात्र देने के लिए होता है, जिसमें बहुत अधिक इधर उधर की बातें नहीं कही जाती, टू द पॉइंट बातें की जाती है। इसी को हम इसे कह सकते हैं कि यह एक विवरण प्रधान यह शीर्षक होता है। जैसे उदाहरण के लिए प्रधानमंत्रिणः श्रीनगर यात्रा, प्रधानमंत्री की श्रीनगर यात्रा। अब इसमें ऐसा कुछ नहीं है, स्वाभाविक हमें सूचना मिलती है कि भारतीय प्रधानमंत्री या तो श्रीनगर जाएंगे या श्रीनगर जाने वाले हैं या श्रीनगर पहुंच चुके हैं। अब इसके माध्यम से कोई विशिष्ट बातें तो नहीं निकल कर आती, लेकिन हाँ, एक उत्कंठा उत्पन्न होती है, एक जिज्ञासा प्रादुर्भूत होती है कि प्रधानमंत्री ने वहां पर क्या कहा, प्रधानमंत्री ने क्या घोषणा की, प्रधानमंत्री ने किस प्रकार टिप्पणी की। तो उन सारी बातों को इस एक सामान्य शीर्षक के माध्यम से हमारे मन में उभारा जाता है। तो इस प्रकार से यह विषय प्रधान शीर्षक हुआ। दूसरा, तीसरा जो है, ये तीसरा है आकृति प्रधान। आकृति प्रधान शीर्षक वस्तुतः ये साज सज्जा का विषय हो जाता है, जिसमें आकृति अर्थात किस प्रकार हम शीर्षक बना करके प्रस्तुत करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कभी मोटे अक्षरों में तो कभी पतले अक्षरों में, या कभी लंबे बना करके, या कभी दो पंक्ति में बना करके शीर्षकों को जब प्रस्तुत किया जाए तो वह आकृति प्रधान है। जैसे अभी भारतवर्ष ने टी ट्वेंटी का एशिया कप जीता तो उसमें मोटे अक्षरों में मुखपृष्ठ पर लिखा था कि भारत की एशिया कप में जीत। तो यहाँ पर फॉन्ट साइज महत्वपूर्ण है। यहाँ पर ना तो भाव प्रधान हम लेते हैं, हम ना यहाँ तो कोई आलंकारिक भाषा को देख पा रहे हैं, बल्कि वही आलंकारिक भाषा, वही भाव प्रधान भाषा को हम मोटे, पतले, लंबे या चौड़े रूप में पाते हैं। इसलिए यह आकृति प्रधान रूप में इसका वर्गीकरण किया गया है। चौथा जो शीर्षकों का प्रकार हमने लिया वह है सज्जा प्रधान। यह बड़ा ही आकर्षक और सुंदर होता है, लेकिन यह प्रतिदिन की सामग्री नहीं होती, यह यथा समय इसका प्रयोग किया जाता है। आप लोग इंटरनेट पे देखते होंगे, जब गूगल में जाते हैं तो दिन के अनुरूप वो गूगल लिखा जाता है, जो जी ओ ओ जी एल ई अगर लिखा जाना है तो कभी उसे क्रिकेट के अनुसार वो उनके सारे जो वर्ण होते हैं बना दिए जाते हैं, या कभी कोई पर्व है या कोई त्योहार है या कोई महत्वपूर्ण घटना है तो उसके अनुसार उसके स्वरूप में परिवर्तन किए जाते हैं। उसी प्रकार जो पत्र है या पत्रिका है उसमें भी पर्व, त्योहार, उत्सव, महोत्सव, राष्ट्रीय जो कोई विशेष दिन है तो उसको ध्यान में रख करके उन आकृतियों को सजाया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए होली हो या दीपावली हो, कभी-कभी क्या होता है कि अगर बनाना है शीर्षक तो उसमें होली के अलग-अलग रंग के छींटे दिखा दिए जाते हैं। अगर दीपावली है तो उसमें दिए की लौ की तरह उसकी मात्राएं, उनकी वर्तनी, उनके जो स्पेलिंग्स के जो चिन्ह हैं उनको प्रस्तुत कर दिया जाता है। तो इससे एक सामान्य जो है हमारे मन में उत्कंठा जगती है और उस दिन को महोत्सव के रूप में मनाने के प्रति हमारी भावना और प्रबल होती है। वैसे भी आज जो जिस प्रकार से हमारे यहाँ नया जो प्रयोग हो रहा है उसमें मल्टी कलर्स का तो प्रयोग होना प्रारंभ हो ही चुका है, बल्कि आज सारे के सारे जितने भी अच्छी पत्र और पत्रिकाएं हैं वे सारी की सारी पत्र पत्रिकाएं मल्टी कलर्स में ही आने लगे हैं। तो इसलिए ये जो सज्जाकरण है, जो किसी भी शीर्षक को सजाना है, वो और अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है उस समय जबकि पृष्ठ का बैकग्राउंड कलर हम क्या रखते हैं, तो जब बैकग्राउंड अगर कोई दूसरा कलर है तो उसमें कॉन्ट्रास्ट बनाने के लिए उसमें शीर्षक का जो रंग है वह बदल दिया जाता है। शीर्षकों के प्रकार के बाद इन शीर्षकों को प्रस्तुत करने के भी कुछ सिद्धांत हैं। ये इसे हमने आपके सामने स्लाइड्स में शीर्षकों के आधारभूत सिद्धांत बना करके रखा है और कुल मिलाकर के इसमें नौ सिद्धांतों की हमने चर्चा की है। इन सिद्धांतों को समझें और इस पे हम विचार करते हैं कि शीर्षकों का संतुलित होना। देखें, हमारे पास जो पत्रिका है या अखबार है उनकी एक साइज फिक्स होती है। अगर हम उसमें शीर्षक ही अगर बड़े ही असंतुलित ढंग से रखेंगे तो वह लोगों का आकर्षण का केंद्र नहीं बनेगा। इसलिए शीर्षकों को संतुलित से तात्पर्य है कम शब्दों में, कम बातों में हम अपने मूल बात को कहने का प्रयास करें। फिर है शीर्षक के फॉन्ट्स का निर्धारण। यह भी क्या है कि हमें अखबार के साइज, पत्रिका के साइज के ऊपर निर्भर करता है, लेकिन जो मूल सामग्री है उस मूल सामग्री से जो शीर्षकों का जो फॉन्ट्स की साइज होनी चाहिए वो हमेशा बड़ा होना चाहिए। सामान्य रूप से कभी 48 फॉन्ट साइज में लोग रख लेते हैं तो उसी को कभी 72 के साइज में रखते हैं, तो ये फॉन्ट्स के साइज होने चाहिए। फिर है लघु शीर्षकों का बार-बार प्रयोग। इसका क्या अर्थ है? इसका सामान्य अर्थ ये है कि हम शीर्षक छोटे रखें।
ऐसा ना हो कि मूल कथ्य तो कम पड़ गया और शीर्षक बड़े हो गए। एक मुझे उदाहरण इसमें स्मरण में आ रहा है कि किसी कवि ने एक कविता लिखी और उस कविता का शीर्षक था, मेरी प्रेमिका जो पहाड़ों पर रहती है। ध्यान से सुने, शीर्षक है मेरी प्रेमिका जो पहाड़ों पर रहती है और कविता है रीता एक बरस बीता। तो जरा इसे ध्यान से सुने कि यहाँ पर शीर्षक तो बहुत लंबा बन गया और जो मूल कविता है उस कविता में केवल तीन शब्द रह गए, रीता एक बरस बीता। अस्तु, ये एक प्रयोग है, ये साहित्यिक जगत का प्रयोग है, लेकिन यहाँ पर सविशेष हमें इसका ध्यान रखना चाहिए कि शीर्षक बहुत लंबे ना हो और सूचना बहुत कम ना हो। हमेशा शीर्षक की अपेक्षा सूचनाएं अधिक होनी चाहिए। इसलिए तीसरा सिद्धांत जो आपके सामने आया वह यह आया कि लघु शीर्षकों का ही प्रयोग हमें करना चाहिए। चौथा है कि घटनाओं की स्पष्टता के लिए चित्रों का प्रयोग करें। क्या मतलब है कि अगर कोई घटना है, जैसे अभी हमने चर्चा की थी, कोई उत्सव है, कोई महोत्सव है, कोई आ, आ, पुरस्कार वितरण आदि की चर्चा आ रही है, तो उन संबद्ध सूचनाओं से, बल्कि उन सूचनाओं से संबद्ध एक आध अगर हम चित्र उस खबर के साथ लगा देते हैं तो वो और सजीव बन जाता है और ऐसा जो पाठक है वो पाठक उस दुनिया में अपने को पा लेता है। इसलिए यथासंभव सूचनाओं के साथ, घटनाओं के साथ चित्र का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। फिर है सूचना सामग्री का विभाजन। हम इन सूचनाओं का विभाजन कैसे करें? बहुत सारी सूचनाएं होती हैं, अलग-अलग क्षेत्र, अलग-अलग विषय, अलग-अलग विचार। तो जब ढेर सारी खबरें हमारे पास होती है, ढेर सारी सूचनाएं होती है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसकी हम खिचड़ी पका लें कि जहां पर हमें एजुकेशनल है वहीं पे हमने दुर्घटना वाला वाली भी खबरें हमने लगा दी। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि सातत्य के लिए, कंटिन्यूटी के लिए हमें उन सूचनाओं का वर्गीकरण कर लेनी चाहिए। अगर एजुकेशनल है तो उसे उस पृष्ठ पर है या उस कॉलम में रखना चाहिए। अगर कोई इकोनॉमिक्स से रिलेटेड कोई बातें हैं, अगर पॉलिटिक अगर पॉलिटिक्स से रिलेटेड कोई बातें हैं, तो इन इन विषयों को अलग-अलग दिया जाना चाहिए। आजकल आप देखेंगे कि प्रायशः जितने भी न्यूज़पेपर्स आते हैं, अखबार आते हैं, उनमें पृष्ठ शहर के अनुसार पृष्ठों का निर्माण हो रहा है और उस शहर की घटनाओं का भी जो है वो अलग-अलग संदर्भ, अलग-अलग कॉलम में बना करके प्रस्तुत किया जा रहा है। तो यहाँ पर यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमें घटनाओं जो है, जो सूचना सामग्री है, उन सूचना सामग्री का विभाजन करके विषयों की प्रस्तुति करनी चाहिए।
और ये जो विभाजन है वो पैराग्राफ में हो। आज एक नई पद्धति हमें देखने में आती है, अखबारों में नहीं, खास करके जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं, जो शिक्षण संस्थाएँ हैं, वहाँ पर जब कोई आंसर तैयार किया जाता है, जब कोई ट्यूटोरियल लिखे जाते हैं, तो उनमें एक न्यूनता क्या आजकल देखी जा रही है कि पैराग्राफ चेंज करने का मनोविज्ञान नहीं रह गया है। हम शुरू करते हैं और अंत तक बिना पैराग्राफ परिवर्तन के ही अपनी सारी बातों को लिख देते हैं। लेकिन एक अच्छा लेख वही होता है जिसको कि हम अलग-अलग विषय के अनुसार पैराग्राफ में विभाजन करें। इसीलिए जो भी कोई सूचना हम अपने पत्र पत्रिका के माध्यम से प्रस्तुत करने का प्रयास करें, हम उनमें यथासंभव अनुच्छेदों में उन्हें रखने की चेष्टा करें, क्योंकि अनुच्छेद क्या होता है कि प्रति अनुच्छेद उन विषयों को और अधिक महत्वपूर्ण बना देता है। फिर है आकर्षक बनाने के लिए सज्जीकरण। जैसा कि हम जब शीर्षकों के प्रकारों का विवेचन कर रहे थे तो उसमें चौथा प्रकार यही था, सज्जीकरण। यहाँ पर भी एक और विषय से हम आधारभूत मूलभूत सिद्धांत के अंतर्गत इस सज्जीकरण को रख रहे हैं, क्योंकि जैसा मैंने कहा था शुरू में ही भूमिका में, प्रस्तावना में, कि आप जब किसी दुकान पर जाते हैं तो आकर्षक पैकेजिंग देख करके हम उन चीज को खरीदते हैं। इसका यह मतलब नहीं कि भीतर जो है चीजें खराब होगी। हम ये मान करके चलते हैं कि अगर पैकेजिंग आकर्षक है, अगर उसका पुटकीकरण सुंदर है, तो निस्संदेह उसके भीतर की सामग्री भी हमारे मन के अनुकूल होगी। इसी तरह अगर हम अपने विषय को, अपने पत्र या अपनी पत्रिका को अगर आकर्षक रूप में प्रस्तुत नहीं करें तो इस आधुनिक जगत में वह पत्र व पत्रिका ज्यादा दिन तक चल नहीं पाती, लोगों के आकर्षण का केंद्र नहीं बन पाता। इसीलिए एक सामान्य यह बातें हैं, यद्यपि इन बातों से लेख की गुणवत्ता का पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लेख तो वही है, विषय वही है, बातें जो बताई जा, जा रही है वो वही है, लेकिन अगर उसी की प्रस्तुति बढ़िया फॉन्ट, बढ़िया साइज, बढ़िया राइटिंग और उसके साथ चित्र, उनके साथ विषय के अनुसार अगर रंग आदि की व्यवस्था करके प्रस्तुत किए जाएं तो वह और अधिक आकर्षण का केंद्र बनता है। फिर है जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जो महत्वपूर्ण खबरें हैं, उन खबरों को हम बाईं ओर रखते हैं। उस वार्ता को, उस समाचार को हम बाईं ओर रखते हैं। दूसरे शब्दों में नियम यही है कि महत्वपूर्ण सूचनाओं को बाईं ओर रखें। इसी प्रकार जो प्रथम पृष्ठ है, जो किसी भी पत्रिका का जो मूल कलेवर है, जिसको देख करके हम उनके विषय में जानकारी लेते हैं, उस पत्रिका का जो मूल कलेवर है, हम प्रथम पृष्ठ पर ही उन महत्वपूर्ण खबरों को रखें, उन महत्वपूर्ण विषयों को रखें। और आप हम देखते हैं कि इन महत्वपूर्ण विषयों को रखने के बाद ही हम भीतर प्रवेश कर पाते हैं। तो ये जो शीर्षी शीर्षकीकरण के प्रकार और उसके बाद इन शीर्षक को बनाए जाने और अखबार को प्रस्तुत करने के जो कुछ आधारभूत सिद्धांत थे, उसकी हमने आपके सामने चर्चा की। इन, इनके आधार पर चलने से, इस पर, इसको अपने मन में स्थापित करके इनका प्रयोग करने से एक पत्र या पत्रिका को हम सुंदर व आकर्षक स्वरूप प्रदान करते हैं, जो पाठकों के आकर्षण का केंद्र रहता है। हम आपसे पुनः मिलते हैं थोड़ी देर के बाद, तब तक आप इसको कंटिन्यू करते हैं, ठीक है? धन्यवाद।
मित्रों, अभी हम लोग संपादन के विविध पक्षों को जान रहे हैं और इस क्रम में हमने शीर्ष शीर्षकीकरण की चर्चा की। इसके बाद पत्र और पत्रिका से संबद्ध एक अन्य महत्वपूर्ण विषय है, वह है पृष्ठ विन्यास, अर्थात पेजों का डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए, सामान्य रूप से पत्र या पत्रिका 16 के गुणन में छपते हैं। 16 पृष्ठों हों, 32 पृष्ठों हों, चौंसठ पृष्ठ हों, तो इस प्रकार से पत्रिकाओं का सामान्य रूप से प्रकाशन होता है। तब प्रश्न यह उत्पन्न होता है कि किस पृष्ठ पर हम कौन सी बात रखें, किस विषय को रखें, किस सूचना को रखें। इसलिए पृष्ठ विन्यास जो है यह महत्वपूर्ण हो जाता है। सामान्य रूप से पृष्ठ विन्यास की अगर हम बात करें तो यह मैनेजमेंट की तय नीति के अनुसार होता है। पृष्ठों का वर्गीकरण भी सदैव परिवर्तनीय होता है। इस विषय में जो संपादकीय विभाग के ऑफिसर्स होते हैं, जो अधिकारी होते हैं, वे मिल बैठ करके यथा समय अपनी नीतियों का निर्धारण करते हैं। जब तक कोई विपरीत परिस्थिति नहीं आती तब तक वह प्रक्रिया चलती रहती है और इस प्रकार अखबार या पत्रिका का जो पृष्ठ है वह भी एक चिंतन का विषय बन जाता है। तदनुसार संपादकों के लिए या उस संस्था के लिए जो पृष्ठ विन्यास है उसमें तीन बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं जो हमारे सामने स्लाइड्स में आप देख पा रहे होंगे। प्रथम पृष्ठ, जिसे कि मुख्य पृष्ठ भी कहते हैं, फिर दूसरा है संपादकीय पृष्ठ और तीसरा है अन्य पृष्ठ। जैसे कि हमने शीर्षकीकरण के क्रम में आखिरी सिद्धांत के अंतर्गत एक बात कही थी कि प्रथम पृष्ठ पर नई एवं महत्वपूर्ण खबरों को रखा जाना चाहिए। ये सारी की सारी खबरें प्रासंगिक हों, इनमें राष्ट्रीय तथा क्षेत्रीय महत्व की खबरें हों और साथ ही दुर्घटना, जीत, हार आदि की खबरें हों। ये जो चार हमने बिंदु आपके सामने चर्चा की, यह प्रथम पृष्ठ के लिए है। प्रथम पृष्ठ यानी मुख्य पृष्ठ। जब हम अखबार या पत्रिका पलटते हैं तो इनके प्रारंभ में ही सविशेष मैं यहाँ पर अभी जो न्यूज़पेपर है उनकी चर्चा करता हूँ, जिसके मुख्य पृष्ठ पर ही हम सारी खबरों को देख पाते हैं। और आप लोग आए दिन पढ़ते होंगे कि शेष आगामी पृष्ठ पर, यानी या तो पेज नंबर छः या पेज नंबर आठ उसका विस्तृत विवरण दिया जाता है, लेकिन सारे जो महत्वपूर्ण विषय हैं उन महत्वपूर्ण विषय को प्रथम पृष्ठ पर ही रखने का प्रयास कर लिया जाता है। तो उसके बाद आता है संपादकीय पृष्ठ। मित्रों, जिस पृष्ठ पर संपादकीय आलेख प्रकाशित किया जाता है उसे संपादकीय पृष्ठ कहते हैं। यह भी पृष्ठ सामान्य रूप से अखबार में अलग और पत्रिका में अलग है। जैसे अगर आप देखें कि पत्रिका के प्रारंभ में ही हमें संपादकीय पृष्ठ का दर्शन हो जाता है, लेकिन अखबार में यही उनके मध्य में जाकर के हमें संपादकीय पृष्ठ पढ़ने का अवसर मिलता है। तो इसीलिए यहाँ पर मूल विषय ये नहीं है कि किस पृष्ठ पर संपादकीय विषय या संपादकीय आलेख रखे जा रहे हैं, बल्कि विषय ये है कि संपादकीय पृष्ठ का निर्माण किस रूप में किया जाना चाहिए। सामान्यतः जो मध्य पृष्ठ है वो जैसा हमने कहा कि अखबारों में, और प्रारंभिक पृष्ठ है जो पत्रिकाओं में संपादकीय पृष्ठ होता है। पत्रिकाओं में प्रायः विषय सूची, पंजीयन सूचना, विज्ञापन आदि के अतिरिक्त एक आलेख भी होता है जो संपादकीय पृष्ठ पे दिया जाता है। एक चीज और हमें ध्यान रखना है कि ये आवश्यक नहीं कि संपादकीय पृष्ठ पर जो लिखा जाने वाला आलेख है वह समसामयिक विषय से ही संबद्ध हो। साथ ही यह भी आवश्यक नहीं कि जो संपादक संपादकीय लिख रहा है वह पत्रिका की प्रकृति के अनुरूप हो। दूसरे शब्दों में, अगर कोई पत्रिका है जिसका साहित्यिक है तो उस क्रम में यदि संपादक की इच्छा हो तो वह किसी घटना को भी आधार बना करके संपादकीय प्रस्तुत कर सकते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि अगर देखा जाए तो किसी भी पत्र पत्रिका के लिए संपादकीय पृष्ठ बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और संपादकीय पृष्ठ के बिना कोई पत्रिका छपती नहीं है। संपादकीय लेख के लिए यह आवश्यक नहीं कि उसका संबंध खबर के साथ या राष्ट्र समस्या के साथ हो ही, बल्कि किसी भी प्रासंगिक विषय में संपादकीय अवश्य ही लिखा जाना चाहिए। एक तरह से पुनरुक्ति है, मैं इस पे स्ट्रेस डाल के कह रहा हूं कि इसके लिए कोई मानक मानदंड नहीं है कि किस विषय पर संपादकीय लिखा जाए, लेकिन यह अवश्य है कि वह संपादकीय गंभीर विषय पर जरूर होता है जिसका संबंध कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में सामाजिक सरोकार से है।
इसी के साथ हम यह भी देख लेते हैं, जैसे राजनीतिक विषय में संपादित जो पत्र हैं या पत्रिका की मूल संरचना के अतिरिक्त भी संपादकीय होती है। हम यहाँ पर एक उदाहरण प्रस्तुत करना चाहेंगे। Sanskrit में एक पत्रिका आती है संभाषण संदेश। अब उसी पत्रिका को ध्यान में रखकर करें, यह पत्रिका पूरी तरह से राजनीति विरहित है। यह Sanskrit की मानसिकता के अनुरूप, जिसमें कि मनोरंजन की सामग्री है, किसी जो सांस्कृतिक विषय है उस पर आलेख होता है, वर्ग पहेलियां होती है, कहानियां होती हैं आदि, इन इस प्रकार की ये, की ये पत्रिका है। लेकिन इसमें एक बार जब आ, हम लोग सभी जानते हैं कि कसाब को बहुत दिन तक जेल में रखा हो गया और उसके ऊपर किसी दंड का आरोपण नहीं हुआ, तो उस पत्रिका में संपादकीय लिखा गया था कि दंड्यः दंड्येत किम अचिरात। मतलब यह हुआ कि जिनको दंड दिया जाना है क्या उनको जल्दी दंड मिलेगा। अब देखें, यद्यपि इस विषय से बहुत, इस शीर्षक से बहुत सारी बातों की जानकारी हो रही है, लेकिन उस संपादकीय को पढ़ने के बाद उस समय एक समस्या उत्पन्न की गई थी कि इतने दिन हो गए और जिनको दंड दिया जाना चाहिए था उनको दंड नहीं दिया गया। तो विषय कहां पर आकर टिका? जो कथ्य है यहां पर, जो मैं संप्रेषित करना चाह रहा हूं, वह यह है कि आवश्यक नहीं कि जिस पत्रिका की जो प्रकृति है उसके अनुसार ही संपादकीय लिखे जाएं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि चाहे वो बालोपयोगी हो, मनोरंजनोपयोगी हो या किसी अन्य उपयोग की पत्रिका हो, हम विषय बदल करके भी लोक भावना के अनुरूप संपादकीय लिख सकते हैं। इसके बाद है पृष्ठ एक, जिसको कि हमने अन्य पृष्ठ नाम दिया। ये जो अन्य पृष्ठ है यह भी एक समझ का विषय है, क्योंकि जैसा कि प्रथम पृष्ठ और संपादकीय पृष्ठ, इन दोनों को तो वर्गीकृत हमने किया, लेकिन रेस्ट उसके बाद जितने भी बचे हुए पृष्ठ होते हैं हम उसे अन्य पृष्ठ के रूप में मानते हैं। और अन्य पृष्ठ के अंतर्गत की जो चर्चा है उसको भी इसी रूप में देखा जाना चाहिए कि इसे एक अलग-अलग विषय के अनुसार उन उन पृष्ठों का निर्माण होना चाहिए। और जैसी कि मैंने पहले सूचना दी थी कि प्रायशः अखबारों में हम क्या पाते हैं कि किसी एक नगर विशेष से संबद्ध सारी सूचनाएं एक पृष्ठ पर डाल दी जाती है, या तो कभी-कभी राजनीति से संबद्ध कोई सूचना एक पृष्ठ पर डाल दी जाती है। तो इस प्रकार हम क्या देखते हैं, हम वो अन्य पृष्ठ के अंतर्गत जान, जानकारी में लेते हैं। कभी-कभी आप अखबारों की भाषा में सुनते होंगे कि एक विशेष पृष्ठ का उल्लेख किया जाता है और जिसके लिए इंग्लिश में कहते हैं पेज थ्री।
मैं इसकी व्याख्या नहीं कर रहा, लेकिन इसके माध्यम से यह बात अवश्य ही ध्वनित तो होती है कि इन पृष्ठों को हम अन्य पृष्ठ के अंतर्गत रखते हैं, जिनका कि मुख्य पृष्ठ और संपादकीय पृष्ठ से संबंध संबंध नहीं होता, लेकिन पत्रिकाओं की प्रकृति जो है वह उससे जरूर ही रिफ्लेक्ट होती है। इसी तरह से स्थानीय खबरें हैं, राष्ट्रीय खबरें हैं, अंतर्राष्ट्रीय खबरें हैं, मनोरंजन की खबर है, या यूं कहें क्रीड़ा खेलकूद की खबर है, तो इन सारी खबरों के लिए अलग-अलग पृष्ठ बना लिए जाते हैं और उन सारे पृष्ठों का भी एक अलग-अलग संपादक मंडल होता है जो एक-एक पृष्ठ को देखते हैं। तो इस रूप में हम जब पृष्ठ वर्गीकरण की बात कर रहे थे, पृष्ठ विन्यास की बात कर रहे थे, तो हर एक पृष्ठ के निर्माण के प्रति भी जो संपादक होते हैं वे सावधान होते हैं। पृष्ठ की मर्यादा ना भंग हो, पृष्ठ पृष्ठ का अनुशासन न टूटे, इसका भरपूर प्रयास किया जाता है कि किस रूप में हम रखें। और इन पृष्ठों के निर्माण के क्रम में एक और महत्वपूर्ण तत्व है, वह है विज्ञापन। कि ये जो विज्ञापन है, इस विज्ञापन में भी जो विज्ञापन की भी प्रकृति होती है, तो किस प्रकृति के विज्ञापन को कुछ किस पृष्ठ पर रखा जाना चाहिए, यहाँ तक कि कई मशहूर या प्रसिद्ध जो पत्र पत्रिकाएं हैं वो इनका भी ध्यान रखते हैं, क्योंकि वहां पर किसी महत्वपूर्ण विषय का संघर्ष विज्ञापन के साथ ना उत्पन्न हो जाए। तो इन तीन पृष्ठों को, जिनको कि हमने मुख्य पृष्ठ कहा, संपादकीय पृष्ठ कहा और तीसरे को अन्य पृष्ठ कहा, इन सारे पृष्ठों के लिए जो संपादक होते हैं या संपादक मंडल हैं वे सावधानी से कार्य करते हैं। शीर्षकीकरण और पृष्ठ विन्यास के बाद एक महत्वपूर्ण विषय आता है आमुख निर्णय। संपादक खबरों की भाषा, भाव तथा कलेवर का परिष्कार आकर्षक शीर्षकों के साथ पाठकों के लिए समाचार पत्रों में तैयार करते हैं। संपादन के लिए यह आवश्यक है कि पहले वाक्य में ही खबरों के स्वरूप का दर्शन हो जाए। पाठक जिस किसी सूचना के प्रति जिज्ञासु होते हैं, जिनकी जिज्ञासा का शमन छोटे वाक्यों से हो जाता है, ना कि बड़े वाक्यों से, इन सारी चीजों को वे ध्यान में रखते हैं। और जैसा कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, इसी आमुख को आजकल की भाषा में इंट्रो कहते हैं, दूरदर्शन की भाषा में उसे हेडलाइंस कहते हैं, या आप अखबार की भाषा में लें तो उसे लीड स्टोरी कहते हैं। तो इस प्रकार से आमुख का निर्णय किया जाता है, लीड स्टोरी का निर्णय किया जाता है। बल्कि इंट्रोडक्शन का जो संक्षिप्त रूप है वह इंट्रो है, तो इसीलिए बोलचाल की भाषा का जो शब्द है इंट्रो, उसे हमने यहाँ रखा है, अन्यथा इसे समझा जाना चाहिए इंट्रोडक्शन।
संस्कृत पत्रकारिता में इसे आमुखम कहा जाता है, बल्कि यही प्राचीन परंपरा है जो परंपरा संस्कृत नाटकों में देखी जाती है प्रस्तावना की, यह प्रस्तावना ही है। बल्कि हम आमुख को संस्कृत की भाषा में प्रस्तावना भी कह सकते हैं। लेकिन चूंकि सर्वत्र अब आमुख शब्द का ही प्रयोग किया जाता है, इसीलिए हम इसे रूढ़ अर्थ में आमुखम ही समझें और संस्कृत पत्रकारिता के लिए सविशेष आमुखम शब्द का ही प्रयोग करें। संभाषण संदेश आदि जो कुछ महत्वपूर्ण पत्रिकाएं हैं वो इसी शब्दावली का प्रयोग करते हैं। अब यहां पर भी आमुख के कई प्रकार होते हैं। कई रूप से, जैसे कि अगर हम हेडलाइंस लिखते हैं, अगर मूल इंट्रोडक्टरी कोई न्यूज़ बनाते हैं तो उनमें भी प्रकार होते हैं। अलग-अलग समाचार पत्रों के अलग-अलग आमुख होते हैं, अतः आमुख के प्रकारों का निर्धारण सरल नहीं होता। यद्यपि आमुख कई प्रकार के होते हैं, किंतु सुविधा और ज्ञान की दृष्टि से हमने यहाँ पर केवल दो प्रकारों की चर्चा की है। अन्य जो प्रकार है उनकी भी चर्चा है आगे, लेकिन मुख्यतः आमुख के दो प्रकार बनाए जा सकते हैं, जिनमें एक है भावनात्मक और दूसरा है तथ्यात्मक। हम भावनात्मक को समझें। भावनात्मक आमुख वह होता है जिसमें घटनाओं का विचार किसी संवेदनशील विषयों को लेकर होता है। जैसे हमारी भूतपूर्व जो प्रधानमंत्री थीं, उनकी हत्या को लेकर के एक शीर्षक आया कि क्रूर कालेन प्रियदर्शिनी गांधी अपहृता। अगर हम सामान्य रूप से इस शीर्षक का विश्लेषण करें तो उससे पूर्व एक तथ्य तो स्पष्ट है कि श्रीमती गांधी की हत्या हो गई, लेकिन इसमें संवेदना का और अधिक पुट डालने के लिए, उस विषय में और अधिक संवेदना को भरने के लिए देखिए कितना सुंदर वाक्य बनाया गया कि क्रूर कालेन प्रियदर्शिनी गांधी अपहृता। तो ऐसे जो ऐसे जो शीर्षक होते हैं, ऐसे जो लीड्स होते हैं, जो आमुख जिसको कि हम इंट्रो कहते हैं या हेडलाइंस कहते हैं, वो इस रूप में संस्कृत में आप पाएंगे। तो यहाँ पर हम ऐसे शीर्षक को भावनात्मक शीर्षक कहते हैं। इसी को हम तथ्यात्मक रूप में कैसे प्रस्तुत करें, तो भुशुंडिधार्यंग रक्षकैः श्रीमती गांधी व्यापादिता, कि बंदूकधारी जो उनके अंगरक्षक हैं, उन अंगरक्षकों के द्वारा श्रीमती गांधी मारी गई। तो देखिए दो विषय हैं, दो लीड है, दो हेडलाइंस है हमारे सामने। एक में हमने चर्चा की कि क्रूर कालेन प्रियदर्शिनी गांधी अपहृता। यहाँ पर जो व्यंग्य है, वहाँ पर जो संवेदना है, वो प्रियदर्शिनी में है और क्रूर कालेन अपहृता में अपहृता में है। लेकिन दूसरी ओर एक क्लियर, एक ये जो जिसको कहते हैं कि निर्घृण रूप बना करके एक शीर्षक बनाया गया कि प्रियदर्शिनी की भुषुंडी धार्यंग रक्षकैः श्रीमती गांधी व्यापादिता। तो ये तथ्य परक है, जो घटना है जिस रूप में घटी है उस रूप में प्रस्तुत कर दिया जाना तथ्यात्मक है और वो विवरण प्रधान होता है। कैसे कैसे क्या क्या घटनाएँ घटी उस रूप में उसका वर्गीकरण होता है, उसका विश्लेषण होता है या उसका विवरण प्रस्तुत किया जाता है। तथ्यात्मक जो आमुख होता है वस्तुतः उस पर अभिधा का प्रभाव होता है। अभिधा क्या? जो जैसा है उसको उसी रूप में रख देना और उसी रूप में समझना, ये अभिधा है। तो यहाँ पर जैसा हमने कहा कि तथ्यात्मक जो आमुख है वो अभिधा का ही मूल विषय है। लेकिन अब भी हम देख पा रहे हैं कि इस तथ्यात्मक विषय में भी लक्षणा और व्यंजना का प्रयोग किया जाने लगा है। जैसा उदाहरण में हम लेते हैं कि 14 जून 2010 में राष्ट्रीय सहारा में एक शीर्षक छपा था। आप लोग जानते होंगे उस समय फुटबॉल मैच चल रहा होता था और ब्रिटेन का एक खिलाड़ी था जिसका नाम था ग्रीन। उस ग्रीन नामक खिलाड़ी से क्या हुआ कि क्रीड़ा के दौरान अपने ही टीम के ऊपर उनके पैरों से गोल हो गया। तो दूसरे दिन उस अखबार में शीर्षक था कि ग्रीन के खेल से ब्रिटेन लाल। अब जरा ध्यान ध्यान से सुने, ग्रीन तो यहाँ व्यक्तिवाचक संज्ञा है और लाल जो है मुहावरेदार प्रयोग है। लाल का मतलब है गुस्सा में आना। लेकिन जो संपादक मंडल ने इसके ऊपर में भी विचार किया और देखिए कितना सुंदर ये शीर्षक बन गया कि ग्रीन जो खिलाड़ी का नाम है और उस खिलाड़ी के नाम के साथ साथ ग्रीन का अर्थ होता है हरा, तो यहाँ पर उसके ठीक विपरीत हिंदी में लाल शब्द है जिसका अर्थ होता है क्रुद्ध होना। तो ग्रीन के खेल से ब्रिटेन लाल, क्या मतलब हुआ कि उस ग्रीन नामक खिलाड़ी के खेल के कारण ब्रिटेन के सारे लोग क्रुद्ध हैं। तो जैसा हमने कहा कि यह तथ्यात्मक है, लेकिन इसको भी हमारे संपादक मंडल, हमारे संपादक ने बड़ा ही सुंदर लक्षण और व्यंजना का पुट डालते हुए यह शीर्षक बनाया, उस शीर्षक का उन्होंने निर्माण किया। तो ये इस तरह से हम आमुख की चर्चा करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ अगर हम जानें तो कुछ अन्य भी हम आमुख की बात कर सकते हैं, जो यहाँ शीर्षक आपके सामने आ रहे हैं, बिंदु हैं आमुख के अन्यथा प्रकारों की चर्चा के लिए।
कि हम सारयुक्त आमुख भी बना सकते हैं, विशिष्ट घटनात्मक हैं, दृश्यान्वित अर्थात दृश्य से युक्त हों, जिसको हम लाइव परफॉर्मेंस कहते हैं, अर्थात उसको इस प्रकार से विवरण को प्रस्तुत करना जो कि लगे सजीव है। प्रश्नात्मक कई सारे ऐसे भी आमुख बनाते हैं जिन पर कि क्वेश्चन मार्क होते हैं और उनके माध्यम से प्रश्न का उत्तर लिया जाता है। विरोधात्मक या फिर चित्रात्मक, एक है प्रत्यक्ष भावान्वित और नाट्यात्मक। ये सारे के सारे आवश्यक नहीं है, बल्कि अलग-अलग समय में अलग-अलग प्रकार के हेडलाइंस देखने के बाद उनको किस कैटेगरी में रखा जाए, तदनुसार ये कुछ हमारे सामने आठ कुछ अन्य प्रकार के जो आमुख है उनकी सूची आपके सामने दी है। लेकिन मूल रूप से अगर इन्हीं सूची का, इन इन बिंदुओं का यदि हम वर्गीकरण करें तो यह वर्गीकरण किसी न किसी रूप में या तो तथ्यात्मक के अंतर्गत आएगा या भावनात्मक के अंतर्गत आएगा। इसीलिए मूल रूप से जैसा कि हमने आपके सामने कहा कि ये आमुख के अन्यथा प्रकार हो सकते हैं, लेकिन जो मूल प्रकार है वे तथ्यात्मक और भावनात्मक ही हैं। उनके उप प्रकार और कई बनाए जा सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने आमुख कैसे बनाया जाए, आमुख के अंतर्गत किस प्रकार से बातों को प्रस्तुत किया जाए, हमने उसकी चर्चा की। इसके बाद एक अन्य महत्वपूर्ण विषय है, वो है कि जिस न्यूज़ का हम निर्माण करते हैं उस निर्माण की एक प्रस्तुति प्रक्रिया होती है। खबरों को हम किस रूप में प्रस्तुत करें उसकी भी एक मेथोडोलॉजी होती है, और वो मेथोडोलॉजी क्या है उसको हम देखने की कोशिश करते हैं और उनको हम जानने की कोशिश करते हैं। जैसा कि स्लाइड्स पे अभी आपके सामने आएगा, उसमें आप देखेंगे कि हमने पांच प्रकार से उन खबरों को प्रस्तुत करने की योजना आपके सामने रखी है। एक है छह ककार, दूसरा है खबरों का विवरण, तीसरा है संपादित खबरों के विवरण, चौथा है तथ्यों के महत्व और पांचवा है तिथि। वस्तुतः इन्हीं पांच चरणों के अंतर्गत जो न्यूज है उसको डेवलप किया जाता है और उसी डेवलप के अंतर्गत हम उस न्यूज को बखूबी समझ पाते हैं। लेकिन सबसे पहला जो इसमें छह ककार है, जो कि काफी इंटरेस्ट जो इंटरेस्टिंग है, इंग्लिश में भी एक आता है शब्द सिक्स डब्ल्यूज। सामान्यतया हमारे जो प्रश्न होते हैं Sanskrit के, वे क से प्रारंभ होते हैं और उन्हीं को छह ककार कहा गया। वे प्रश्न कौन-कौन से हैं? किम, कुत्र, कदा, किमर्थम, कह और कथम। ये छह प्रश्न हैं। जिसके जैसे किम है तो व्हाट, कुत्र वेयर, कदा वेन, किमर्थम उसके लिए कह सकते हैं हुम, कह हु, कथम। तो इस प्रकार से ये जो सिक्स डब्ल्यूज की बात की, इसी को हम Sanskrit में षट ककार कहते हैं, जिसका हिंदी अनुवाद है छह ककार। तो ये जो वार्ताओं का, जो पाठकों का जो मनोविज्ञान होता है, वो मनोविज्ञान उन मनोविज्ञान को ध्यान में रख कर ही इन छह ककारों का प्रचलन हुआ। क्योंकि क्या चाहिए पाठकों को कि भाई ये कैसे ये घटना घटी, कहाँ ये घटना घटी, कब ये घटना घटी, कैसे ये घटना घटी, किसके द्वारा ये घटना घटी, तो आदि क्यों ये घटना घटी, तो आदि इस प्रकार की जिज्ञासा, इस प्रकार का कुतूहल या इस प्रकार की उत्कंठा पाठकों के मन में होती है। तो वस्तुतः जो पत्रकारिता है वो पाठकों की जिज्ञासा की शांति के लिए ही प्रस्तुत की जाती है। और इस अनुसार तो यहाँ पर एक और विशेष बात है कि सामान्य सिद्धांत तो यही है कि इसी क्रम में हमें प्रश्नों के उत्तर देते हुए अपने आलेख का परिवर्धन करना चाहिए। जैसा कि मैंने प्रारंभ में कहा कि यह कोई मान्य सिद्धांत नहीं है, इसलिए हमें यह कहना पड़ रहा है कि आज इन क्रम का ध्यान में ध्यान में ना रख करके इन क्रमों को अपने ढंग से हर संपादक स्वतंत्र रूप से इनका विस्तार करते हैं। जैसे सर्वप्रथम ही वे कदा और कुत्र का आंसर दे देते हैं, जैसे दिल्ली 2016, दिल्ली 22 अप्रैल 2016, फिर उसके बाद वो निर्माण करते हैं अपने विषयों का, अपने सूचनाओं का। तो इसे ध्यान में रखा जाना चाहिए। एक छोटा सा उदाहरण है, जैसे बेंगलुरु 17 अप्रैल। अब उसमें है कि आगामी वर्षस्य जनवरी मासे विश्व Sanskrit पुस्तक मेला आयोज्यते। ये काफी पुरानी ये सूचना है, लेकिन मैंने सविशेष इसलिए ये बातें की कि जैसा कहा कि बेंगलुरु 17 अप्रैल, फिर दे रहे हैं कि जनवरी माह से आगामी जो भी है विश्व Sanskrit मेला समायोज्यते। तो ये जो विचारों का परिवर्धन है, उत्तर तो छह ककार का है इसमें, लेकिन जिस क्रम की हमने बात की वह क्रम भंग दोष यहाँ दिख रहा है। और हम पुनः माने, स्पष्ट रूप से माने कि आवश्यक नहीं अब आधुनिक पत्रकारिता में कि इन सारे के सारे ककार का क्रमबद्ध हम पालन करें ही। फिर है वार्ता वितरण।
अब वार्ता वितरण के लिए दो कार्य सर्वथा महत्वपूर्ण हैं और वे दोनों कार्य क्या है? एक तो उपसंपादक जो हैं उनकी रुचि और दूसरा शीर्षक के आकार के विषय में परामर्श। जैसा कि हमने प्रारंभ में बताया कि एक संपादक की एक टीम होती है, एक मंडली होती है जो इन विषयों का निर्माण करते हैं, इन विषयों की चर्चा करते हैं और वो आपस में मिलकर के किस जगह किस किस वस्तु की व्यवस्था करनी है वो विचार करते हैं। तभी हमने कहा परामर्श। यदि उपसंपादक मंडल के स्तर पर हम किसी निर्णय पर नहीं पहुंच पाते हैं तो उससे जो उच्च अधिकारी हैं, संपादक है, प्रबंध संपादक हैं, उनसे जाकर के हम परामर्श करते हैं और परामर्श करके फिर हम विषय के प्रति, विषय के आकार के प्रति, सूचना के प्रति या कौन सा विषय महत्वपूर्ण होगा उसके प्रति निर्णय लेते हैं और तदनुरूप अपने पत्र पत्रिका में हम उसे पोस्ट करते हैं। तो ये एक प्रक्रिया की बात चल रही थी। इन प्रक्रियाओं के बाद एक चीज और हम देख लेते हैं, जो सबसे महत्वपूर्ण विषय है इन सारी माथापच्चियों के बाद, इस शीर्षासन के बाद जो सबसे प्रमुख बात रह जाती है वह है प्रतिलिपि संशोधन की, प्रूफ रीडिंग की। और आप लोग सभी जानते हैं, मैंने पिछले क्लास, पिछले श्रृंखला में भी चर्चा के क्रम में ये बातें हमने आपके सामने रखी थी और वो रखी यही थी कि जो प्रतिलिपि संशोधन है इसके कारण कितने दोष होते हैं। हमने एक बार कहा होगा कि एक अखबार में, एक पत्रिका में लेख छपा कि लेख छपना था कि विश्वविद्यालय परिसर में परिसर में बाहरी विद्यार्थियों के कारण नशापान में वृद्धि, लेख यह छपना था। मैं पुनः इसे सुना रहा हूं कि विश्वविद्यालय परिसर में बाहरी विद्यार्थियों के कारण नशापान में वृद्धि, लेख यह छपना था। लेखक ने यह आलेख भेजा प्रेस में और जब वह छप कर आया तो वह लिखा हुआ था कि विश्वविद्यालय परिसर में बिहारी विद्यार्थियों के कारण नशापान में वृद्धि। इसके आगे बताने की आवश्यकता नहीं है कि क्या भयावह परिणाम रहा होगा। इसीलिए सारे शीर्षासन, सारे प्रबंधन, सारी व्यवस्था के बावजूद भी अगर प्रूफ रीडिंग नहीं है तो उस आलेख, उस पत्र, उस पत्रिका पत्रिका का कोई महत्व नहीं रह जाता, बल्कि पत्रकारिता की निंदा होनी शुरू हो जाती है। इसीलिए हमें देखिए कि हमने अपने सामने प्रतिलिपि संशोधन के लिए दो मूल विषय रखे हैं। एक है प्रूफ रीडर के कर्तव्य और गुण और दूसरा है संशोधन के चिन्ह। यानी जब हम संपादन के लिए जाते हैं, जब हम प्रूफ रीडिंग करते हैं तो उनमें किन किन चिन्हों का प्रयोग करते हैं, जो भी थोड़ी देर के बाद हम पहली चर्चा कर लेते हैं कि एक प्रूफ रीडर के क्या गुण होने चाहिए। हम उसकी चर्चा करने के बाद उस चिन्ह को आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। देखिए, प्रतिलिपि संशोधक जो होते हैं, सबसे पहले तो उन्हें सावधान होना बहुत जरूरी है, असावधान होना बहुत जरूरी है।
उनको शब्दों, वर्णों, वर्तनियों का ध्यान होना आवश्यक है। अगर ये चीजें नहीं हैं तो वह किसी के स्थान पे कुछ रख सकते हैं, यानी राम की जगह पर वे रमा बना सकते हैं और गृह की जगह पर वह ग्रह भी लिख सकते हैं। इसीलिए आवश्यक है सावधानी और वर्तनियों की पहचान। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ऐसे जो प्रूफ रीडर होते हैं वे अपने विवेक का भी परिचय देते हैं, क्योंकि एक कहावत है मक्षिका स्थाने मक्षिका, कि मक्खी के स्थान पर मक्खी डालना। कभी-कभी प्रूफ रीडर को ऐसा नहीं भी करना होता है, क्योंकि लिखने की शीघ्रता में जो लेखक होते हैं उनसे भी गलतियां हो जाती है। जैसे षटकोण वाला श कभी-कभी प रह जाता है, तो अगर उसे उषा लिखना होगा और वो श ठीक से नहीं लिखा गया है तो वो उपा बन जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो प्रूफ रीडर होते हैं उनमें थोड़ी सी ये, थोड़ा ये विवेक जरूर होना चाहिए कि वह उपा को उषा करने में सक्षम हो। और अंत में जो मूल है, जो हमें यहाँ दिखाना है, वो है संशोधन के चिन्ह। ये देखेंगे एक लंबी सूची है कि जब हम एडिट करते हैं, जब प्रूफ रीडिंग करते हैं, तो जो निर्देश दिया जाता है फिर टंकक को, जो, जो प्रिंट करने वाले जो होते हैं, जो उनको सेट करने वाले होते हैं, उनको निर्देश दिया जाता है। तो आप देखेंगे कि अल्प विराम है, पूर्ण विराम है, यानी कहाँ पर हमें कॉमा देना है, कहाँ पे फुल स्टॉप देना है, कहाँ पे गैप देना है, कहाँ नज़दीक लाना है, कहाँ शब्दों को डिलीट करना है, कहाँ हमें एंड करना है, कहाँ पे हमें जोड़ना है। तो ये सारी की सारी सूची आपके सामने ये चिन्ह है और ये चिन्ह मैंने उपयोग की दृष्टि से सविशेष यहाँ प्रस्तुत किया है, क्योंकि यही मानक, यही स्टैंडर्ड प्रूफ रीडिंग के चिन्ह हैं। और इन चिन्हों को जो टाइप करने वाले होते हैं वे बखूबी संशोधन वो समझ लेते हैं और तदनुसार वे उसका संशोधन करते हैं। तो इस प्रकार से हम देख पा रहे हैं कि ये एक संपादन के लिए ये कितना सुनने में, कहने में कार्य तो बड़ा सरल प्रतीत तो होता है, लेकिन जब उसको हम प्रयोग में लाने का प्रयास करते हैं तो वह कार्य कार्य अत्यंत कठिन हो जाता है। क्योंकि देखिए, जो बातें हमारे मन में होती है ना, उनकी प्रस्तुति में कठिनाई होती है। इसीलिए यह संपादन के लिए सिद्धांत को समझना, इसको जानना परम आवश्यक है। अन्यथा दोषपूर्ण यदि पत्र छपते हैं, दोषपूर्ण यदि आलेख छपते हैं, तो वो पाठकों की रुचि का और पाठकों का आकर्षण का विषय नहीं होता। हम इस श्रृंखला के बाद हम संपादक के गुणों की चर्चा करेंगे और उस पर हम टिप्पणी करेंगे। आज आप लोगों के सामने आज की यह परिचर्चा यहीं तक। आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारा सुंदर साथ दिया।
इसी हम समय की कमी के चलते हमें अपनी परिचर्चा यहीं रोकनी होगी। मित्रों, मुझे आशा है कि आप इस परिचर्चा से काफ़ी लाभान्वित भी हुए होंगे और हम डॉक्टर डॉक्टर मिश्रा का भी धन्यवाद देना चाहेंगे कि उन्होंने हमें अपना अमूल्य समय दिया। मित्रों, इसी बात पर हमें आगे दीजिए। धन्यवाद।